हेलो फ्रेंड्स मसकार आज मैं आपके लिए लाई हूँ यह बुनाई का डिजाइन इस डिजाइन को बनाने के लिए आपने जो फंदे लेने हैं वो लेने हैं 11 के गुणा करके और जमा उसमें दो फंदे एक्ष्टर लेने हैं यहां भाँ सिलाई में हमारा हाफ डिजाइन बनेगा आए बनाते हैं इस डिजाइन को कि यहां पर मैंने फंदे लिए हैं 11 के गुणा करके 22 और जमा दो 24 फंदे लिए हैं तो हमारा दो बार डिजाइन बनेगा आईए बनाते हैं इस डिजाइन को पहला फंदा उतारेंगे बिना बुना और एक फंदा सीधा बुनेंगे इस तरह से जाली डालेंगे इस फंदे को सीधा कर लेंगे साथ में नेक्स्ट फंदा लेंगे दो फंदो को इकठा बुनेंगे एक साथ ऐसे ऐसा पांच बार बुनेंगे पांच ही जालीयां बनेंगी फिर से जाली बनेंगी और ये फिर से बनाएंगे पहले फंदे को टर्न कर लें फिर दो को इकठा बुनें ये दो दो बार बना ल यह जाली डाली के फंदा और दोगळंद कीए द़ार्दक इस तरह से के लीम यह जाली बन जाये जैगी यहां न न मुए कि न फंदा बाइगा और यहां दोगळ गटीगा पहली इस फंदे को इस तरह से सीधा कर लें दोको 30 में एक साथ, ऐसे, तो देखें, जालियां हमारी एक, दो, तीन, चार, पांच बनी है, और यहां से एज को छोड़के देखें, एक, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आज, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा फंदों का डिजाइन है, अब देखें, उन को आगे लाएंगे, और ग्यारा फंदे उल्टे बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और यह ग्यारा, देखें, यहां से देखें, यहां तक हमारा एक डिजाइन कम्पलीट हुआ है, बार बार इसे ही रिपीट करेंगे, यह हमारा डिजाइन 24 फंदों में कम्पलीट होगा, तो 11 फंदे हमारे यहां पर होगे, और 11 फंदे उल्टे होगे, तो यही आपने रिपीट करना है, एज को छोड़के, फिर से यहां से रिपीट करेंगे, तो आगे-आगे बनता जाएगा, लास्ट का एक फंदा बजेगा, इसे सीधा बना ल कुनते हुए, कम्पलीट करेंगे, सीधी साइड और तीसरी सिलाई, पहला फंदा उतारेंगे बिना बुना, अब दो फंदे सीधे बनेंगे, देखें, पहले एक बना था, अब दो बनेंगे सीधा, इस तरह सिल पेटेंगे उनको, और दो फंदों को इकठा बनेंगे, एक साथ, ऐसे, अब फोर टाइम करना है इसी तरह से, चार बार देखें, ये दूसरी बार जाली बनाई, इस फंदे को सीधा कर लें, नेक्ष्ट फंदा साथ में लेंगे, दो को इक अठा बनेंगे, फिर जाली डाली, इस फंदे को सीधा किया, ये तीन, फिर से जाली डाली, इस फंदे को सीधा किया, साथ में next फंधा लेंगे 2 का 1 बुना, तो यह हमने 4 बार बुना है, पहले 5 बार बुना था, 5 जालीया बनी थी, अब 4 है, देखें, एक, दो, तीन, चार, और 4 टाइम ही 2 का एक किया है, अब यह फंधा जो है, इससे सीधा बुन लेंगे, ऐसे, 11 फंधा को डिजा तो अपने यहां से लेखे यहां तक कंप्लीट कर लेना है बार बार यही 24 फंदो का डिजाइन लास्ट में एज जो है हमारा इसे सीधा बना लेंगे उल्टी साइट से उल्टा बना लेंगे पांच भी सिलाई सीधी साइट पहला फंदा उता रहेंगे एक दो तीन अब तीन फंदे बुने सीधे और इस फंदे को पहले इस तरह से टर्न कर लेंगे साथ में नेक्स्ट फंदा लेंगे और दो फंदो का एक बनाएंगे फिर से जाले डालेंगे इस फंदे को सीधा कर लेंगे नेक्स्ट फंदा लेंगे और दो फंदो को इक अठा बुनेंगे एक साथ फिर से जाली डालेंगे, इस फंदे को सीधा करेंगे, साथ में next फंदा लेंगे, दो का एक करेंगे, इस थरह से, तो ऐसा तीन बार किया है, देखें, एक जाली, दो जाली, तीन जाली, और ये दो का एक, फिर से दो का एक, फिर से दो का एक, अब यहाँ पर दो फंदे सीधे एक और यह दो नेक्स्ट जो है 11 फंदे इन्हें उल्टा उल्टा बना लेंगे यह 11 देखें यहां से लेके यहां तक हमारा 22 फंदों का डिजाइन है बार बार यह रिपीट करेंगे लास्ट में एक फंदा होगा इसे सीधा बना लेंगे सीधी साइड साथ मिस लाए पहला फंदा उतारेंगे एक दो तीन और यह चार चार फंदे सीधे रहेंगे इस तरह से लेके पेटेंगे उनको जाले डालते हुए दो फंदों का एक करेंगे यह जाले डालते हुए दो का एक किया फिर से जाले डालेंगे इस फंदे को सीधा कर लेंगे साथ में दूसरा फंदा लेंगे और दो फंदों का एक कठा एक साथ एक कर देंगे तो यहां पर हमारी दो जालिया बनी हैं दो बार दो का एक किया है इसके बाद हमारे तीन फंदे सीधे रहेंगे एक, दो, तीन, धागा अपनी साइड करके ग्यारा फंदे उल्टे बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, लास्ट का फंदा सीधा बना लेंगे तो यहां से लेके यहां तक बाइस फंदों का डिजाइन बार बार रपीट करेंगे सीधी साइड अब है हमारी नाइंथ रोप पहला फंदा उतारेंगे बिन बुना अब एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे जाली डालेंगे और दो फंदों को इकठा बुनेंगे पहले फंदे को सीधा कर लेंगे और दो का एक करेंगे अब एक ही बार जाली डालेंगे और एक ही बार दो का एक करेंगे बखे एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे धागा अपनी साइड करते हुए 11 फंदे उल्टे बना लेंगे धागा पीछे एज जो है सीधा बना लेंगे तो यहाँ से एज चोड़के और यहाँ का बीच के जितने भी फंदे हैं हमारे 22 फंदे यही बार बार पीट करेंगे राश्ट में एक फंदा बचेगा यह वाला उसे सीधा बना लेंगे 11 मिसलाई अब इस रो को सभी फंदों को सीधा सीधा बनाना है 11 मिसलाई को सीधा सीधा बुनते हुए कंपलीट कर लेंगे जितने भी फंदे होंगे आपकी सिलाई में आपने 11 मिसलाई में सीधा सीधा बना लेना है इस तरह से उल्टी साइड में भारमी सिलाई को उल्टा उल्टा बनाते हुए कम्प्लीट करेंगे अब देखें 12 सिलाई में हमारा हाफ डिजाइन बनेगा अब नेक्स्ट जो बारा रो होंगी ये जो डिजाइन बना है यहां बनेगा और जो उल्टी रो है वो यहां पर बुनी जाएंगी तो देखें पहला फंदा उतारेंगे हमारी तेरमी सलाई है धागा अपनी साइट रखते हुए ग्यारा फंदे उल्टे बनेगे दो हो गए ये तीन जार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बनेगे जाली डालेंगे इस फंदे को टर्न कर लेंगे साथ में नेक्स्ट फंदा लेंगे दो फंदो का एक बनेगे ऐसा पांच बार करेंगे फिर जाली डालते हुए, ये फंदा पहले टर्न करेंगे, दो का एक करेंगे, दो हो गया, फिर जाली, फिर ये फंदा, दो का एक, तीन हो गया, ये जाली, ये फंदा इस तरह से टर्न करेंगे, दो का एक बुनेंगे, च्यार हो गया, जाली डालेंगे, ये फंदा टर्न करते हुए यह दो का एक करेंगे तो 5 हो गया 5 हमारी जालिया बनी है यह एक दो 3 4 5 और 5 ही वार 2 का एक यह है तो यहां से लिखें यहां तक हमारा कम्प्रीट हो गया है पैटन यही पार बार पीट करेंगे लास्ट में एक फंदा रहेगा इसे सीधा बना लेंगे 15 रों पंदर मी स्लाई पहला फंदा उतारेंगे धागा अपनी साइट करेंगे और ये 11 फंदे उल्टे बना लेंगे देखें 11 फंदे उल्टे बना लेंगे अब यहां दो फंदे सीधे बनेंगे एक दो जाले डालेंगे अब चार बार जाले डालेंगे और चार ही बार दो का एक करेंगे पहले फंदे को टर्न कर लें दो का एक जाले डालेंगे दो का एक, जाले डालेंगे, दो फंदो का एक, जाले डालेंगे, दो फंदो को इकठा बुनेंगे, एक साथ, लास्ट में हमारे ये दो फंदे हैं, इन्हें सीधा बना लेंगे, सीधी साइड, स्तार में स्लाइज 17 रो पहला फंदा उतारेंगे और ये 11 फंदे उल्टे बना लेंगे धाग पीछे करेंगे एक, दो, तीन तीन फंदे सीधे बनेंगे जाली डालेंगे इस फंदे को टर्न कर लेंगे दो का एक करेंगे फिर से जाली डालेंगे और दो फंदो का एक करेंगे फिर से जाली डालेंगे ये दो फंदो का एक करेंगे ऐसा तीन बार करेंगे लास्ट में हमारे दो फंदे हैं सीधा बुन लेंगे देखें यहां से लेके यहां तक हमारा इन है बार बार इसे ही रपीट करेंगे लाश्ट में एज जो है इसे सीधा बना लेंगे सीधी साइड 19 वी रो पहला फंदा उतारेंगे 11 फंदे हमारे उल्टे रहेंगे धागा पीछे अब एक दो तीन जार फंदे सीधे जाले डालेंगे इस फंदे को टावर्न करेंगे दो फंदो को इकठा बुनेंगे फिर से जाले डालेंगे दो फंदो को इकठा बुनेंगे ऐसा हम टू टाइम करेंगे लास्ट में हमारे यहां पर यह तीन फंदे बचेंगे इस तरह से सीधे बना लेंगे 11 फंदे उल्टे रहेंगे फिर यह 11 पर डिजाइन ऐसे ही बनाते जाएंगे लास्ट में हमारा एक फंदा बचा है इसे सीधा बना लेंगे 21 में स्लाइड 21 रोज पहला फंदा उतारेंगे और धागा अपनी साइड करते हुए ये 11 फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे धागा पीछे करेंगे 5 फंदे सीधे बनेंगे ये 2 3 4 5 जाली डालेंगे 2 का 1 करेंगे अब एक ही टाइम दो का एक किया फिर 4 फंदे सीधे एक 2 3 4 देखें यहां से यहां तक हमारा 22 फंदों का डिजाइन बार बार रपीट करेंगे लास्ट में हमारा एक फंदा एज जहे से सीधा बना लेंगे यह देखें अब हमारी 23 स्लाई 23 रो सबी फंदों को सीधा बना लेंगे जैसे ग्यारमी स्लाई को बनाया था सीधा सीधा वैसे ही इस रो को सीधा सीधा बना लेंगे सीधी साइड से और उल्टी साइड से 24 रो सबी फंदो को उल्टा बना लेंगे इस तरह से पक Всем के सबी फंदो को सीधा मुलिया है आप उल्टी साइड में सबी फंदो को उल्टा बना लेंगे इसमें चार वार बना है डिजाइन हमारा एक तो थीन चार और यहां दो बार बना है एक औरagle यह दो कैसे लगे वीडियो कमेंट करके जुरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकूर न भूलें लाइक एंड शेयर करें थेंक यू